हेलो फ्रेंड्स, UPPCS और RO ARO का प्रैक्टिस सेट आज देखते हैं और इसमें जीएस के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस रखे हैं। सेकंड सीरीज का प्रैक्टिस सेट नंबर सात कवर करेंगे। देखो इसमें आपके सामने पहला क्वेश्चन है, इसमें आपको मिलान करना है। और देखो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल है M2M classes नाम से, उस पर मिलती है, उसको ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको लगे कि स्पीड है, स्पीड तेज़ है वीडियो की तो उसे स्लो करके भी देख सकते हो, अगर लगे कि स्लो है तो उसे तेज़ करके भी देख सकते हो। ठीक है, तो सभी को मेरे साथ करना और जवाब भी कमेंट बॉक्स में साथ ही साथ देते रहना। जैसा कि आपके सामने पहला क्वेश्चन है, इसमें मिलान देखते हैं। एक साइड में देखो सूची फर्स्ट में उत्पाद लिखे हुए हैं तथा सूची सेकंड में उसके स्रोत लिखे हुए हैं, यानी ये जो उत्पाद हैं कहाँ से उत्पादित होते हैं, इनका स्रोत कहाँ से है। देखो अफीम, अफीम का जो उत्पादन होता है इसके बारे में बताऊं मैं, अफीम का जो उत्पादन होता है याद रखना एक पौधा है पेवेवर सोमनिफेरम, पेवेवर सोमनिफेरम पौधा है, उसका जो अधपका फल होता है उसके दूध से ये उत्पाद स्रावित होता है। ठीक है, तो अधपका फल होता है उसके दूध से निकलता है अफीम, तो इसका हो जाएगा ए का हो जाएगा फल, एक सेकंड, ठीक है, ए का हो जाएगा फल यानी तीन हो जाएगा। हींग, हींग के बारे में समझो, हींग जो है देखो फेरुला प्रजाति का एक पौधा होता है, उसकी जड़ तथा राइजोम से उत्पादित होता है ये हींग जो होता है। ठीक है, जड़ तथा राइजोम से, तो देखो इसका मिलान सही दिया हुआ है। रबर, रबर जो है ये तने से उत्पादित होता है रबर। ठीक है, रबर के बारे में कंफ्यूज मत होना, रबर को कहीं छाल से समझ लो, रबर जो है पौधे के तने से होता है। ठीक है, रबर का हो जाएगा तना, इसका चार हो जाएगा। और कुनैन, कुनैन के बारे में तो सबको ही मालूम होगा और कॉमन भी है। एक सिनकोना नाम का पौधा होता है, उसकी छाल से प्राप्त होता है कुनैन जो होता है। ठीक है, तीन दो चार एक इसका सही जवाब हो जाएगा, तीन दो चार एक। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। देखो इसमें भारतीय संविधान के तहत निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। देखो इसमें पहला है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग राष्ट्रपति स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करता है। इतना तो पता ही होगा, जो संघ की कार्यपालिका शक्ति है वो राष्ट्रपति में निहित होती हैं, यानी आर्टिकल है तिरपन, फिफ्टी थ्री, ठीक है, फिफ्टी थ्री का खंड है एक, उसमें दिया हुआ है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होंगी और वह जो है इसका जो प्रयोग करेगा या तो स्वयं करेगा या अपने जो अधीनस्थ अधिकारी हैं उनके द्वारा कराएगा इसको। ठीक है, या तो वो इसका प्रयोग संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेगा, याद रखना। तो इस वजह से ये पहला कथन बिल्कुल सही है, संघ की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग राष्ट्रपति स्वयं या अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करता है, आर्टिकल तिरपन के एक में, खंड एक में दिया हुआ है, याद रखना। दूसरा इसमें संसद विधि कर लेना, इसे संसद विधि लिख देना इसे, ठीक है।
संसद विधि द्वारा राष्ट्रपति से भिन्न अन्य प्राधिकारियों को कृत्य प्रदान कर सकती है। विधि द्वारा राष्ट्रपति से भिन्न अन्य अन्य प्राधिकारियों को कृत्य प्रदान कर सकते हैं। देखो संपूर्ण शक्तियां जो हैं अब देख सकते हो तकरीबन संसद में निहित होती हैं, संसद कुछ भी कर सकती है, ये समझ लो। कुछ भी तो नहीं कह सकते पर बहुत कुछ कर सकती है, ठीक है, तो समझ सकते हो। इसका ये दूसरा भी सही है, यानी संविधान में संशोधन कर सकती है लेकिन जो मूल ढांचा है उसको ध्यान में रख करके। तो इसमें समझ सकते हो संसद द्वारा राष्ट्रपति से भिन्न अन्य प्राधिकारियों को कृत्य प्रदान कर सकती है। तो देखो ये भी सही है। इसमें आर्टिकल तिरपन का जो खंड दो है उसमें दिया हुआ है, उसमें पढ़ लेना अच्छे से, उसी इसी से संबंधित दिया हुआ है, ठीक है। तो ये दोनों ही कथन बिल्कुल सही हो जाते हैं, ऑप्शन सी है इसका सही जवाब। अब आगे आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। भारत के राष्ट्रपति को निर्वाचित होने के लिए पहला इसमें भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन कोई लाभ का पद धारण करने वाला व्यक्ति राष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र नहीं है। क्या पहला सही है? तो देखो किसी लाभ के पद पर तो होना होना नहीं चाहिए, अगर लाभ के पद पर है तो वह राष्ट्रपति का राष्ट्रपति का निर्वाचित नहीं हो सकता है, यानी राष्ट्रपति नहीं बन सकता है। दूसरा है किसी राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र हो सकता है। तो देखो ये दूसरा सही है, इसमें पहला भी सही है इसमें, क्योंकि ये दिया ही हुआ है ना, राष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र नहीं होता है अगर वह किसी लाभ के पद पर हो तो, भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन। तो ये दोनों ही कथन बिल्कुल सही हैं। देखो ये अट्ठावन है, आर्टिकल अट्ठावन उसमें दिया हुआ है खंड दो में, ये ऊपर वाला जो स्टेटमेंट है ये उसमें अट्ठावन के दो में दिया हुआ है। इतना समझ लेना, अगर किसी राष्ट्र किसी व्यक्ति को राष्ट्रपति निर्वाचित होना है तो उसे ना तो भारत सरकार ना किसी राज्य सरकार के अधीन कोई लाभ का पद होना चाहिए, याद रखना। और दूसरा इसमें किसी राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र हो सकता है, ये भी आर्टिकल अट्ठावन में दिया हुआ है, स्पष्ट रूप से दिया हुआ है कि कोई भी व्यक्ति केवल इस कारण कोई लाभ का पद धारण करने वाला नहीं समझा जाएगा कि वह संघ का राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति या किसी राज्य का राज्यपाल है अथवा संघ का या किसी राज्य का मंत्री है। तो समझ सकते हो ये सभी राष्ट्रपति निर्वाचित होने के पात्र होते हैं। सीधी सीधी बात है, राज्यपाल, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या किसी राज्य का मंत्री अथवा संघ का मंत्री, ये जो पद हैं ये लाभ का पद नहीं होते हैं, याद रखना, ठीक है। ये सभी राष्ट्रपति निर्वाचित हो सकते हैं। तो ये दोनों ही कथन बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर चार, निम्न में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? पहला है इसमें, चलो देखने से पहले ये देखो, एक साइड में फसलें और एक साइड में उसके रोग लिखे हुए हैं, तो ये देखना है इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है। धान फसल से संबंधित है क्या उकठा रोग?
देखो उखटा रोग, तो देखो ये मिलान इसमें गलत दिया हुआ है, ये धान से तो आपने कहीं नहीं पढ़ा होगा। ये जो उखटा रोग है ना, दलहनी और तिलहनी जो फसल है उनका रोग है, ठीक है, दलहनी और तिलहनी फसल का। और इसमें ये दलहनी और तिलहनी जो फसल होती हैं उनके जो पौधे होते हैं उनकी पत्तियों से संबंधित रोग है और इसमें जो पत्तियां हैं वो सूखने लगती हैं, तो इस वजह से समझ सकते हो ये मिलान गलत है और जवाब भी यही है इसका। सरसों में क्या सफ़ेद गेरुई रोग लगता है? तो देखो सरसों में लगता है सफ़ेद गेरुई रोग, ये सही है। बाजरे में कंडुआ लगता है, मूंगफली का टिक्का रोग काफ़ी कॉमन है, ठीक है। और धान में कौन सा खैरा रोग लगता है उसको याद रख लेना। संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति को जानकारी देने आदि के संबंध में प्रधानमंत्री के कर्तव्य वर्णित हैं? संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति को जानकारी देने आदि के संबंध में राष्ट्र प्रधानमंत्री के कर्तव्य बताने हैं आपको। आर्टिकल 75, 77, 78 या 79 बताइए। देखो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखो सबसे पहले देखो आर्टिकल है उन्यासी, सबसे नीचे जो दिया हुआ है आर्टिकल उन्यासी, इसको देखो सबसे पहले। ये आर्टिकल जो उन्यासी है ये भारत में संसद के बारे में प्रावधान करता है। जैसे कि देखो आ, स, एक शब्द समझ लो सरला, ये तो कॉमन है, सभी को शुरू से पता होगा। स से बना संसद ये आर्टिकल उन्यासी में, आर से राज्यसभा ये अस्सी में और ला से लोकसभा ये इक्यासी में, ये प्रावधान दिए हुए हैं, ठीक है। भारत में जो संसद का प्रावधान है द्विसदनीय संसद का प्रावधान किया हुआ है और ये आर्टिकल उन्यासी में दिया हुआ है, ठीक है। और ब्रिटेन की तरह ही है, ब्रिटेन में भी द्विसदनीय व्यवस्था है। देखो संसद को जो संघ के प्रशासन में देखोगे आप तो सर्वोच्च स्थान प्राप्त है और यह जो है भारत के लोगों का प्रतिनिधित्व करती है जो संसद है, ठीक है, अच्छे से समझ सकते हो। और लोकसभा है इसको निम्न सदन कहा जाता है और राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है। संसद का निर्माण राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति तीनों के तीनों को संयुक्त रूप से होता है, तीनों के द्वारा ही, याद रखना। देखो आ, कैसे समझ सकते हो तुम, आ, संसद शक्ति, लोकसभा शक्तिशाली है, लोकसभा या राज्यसभा? देखो शक्तियों के आधार पर देखोगे तो लोकसभा की शक्ति जो है राज्यसभा से अधिक है। क्यों अधिक है लोकसभा की शक्ति राज्यसभा से? क्योंकि लोकसभा जो है देश की जनता का नेतृत्व करती है प्रत्यक्ष रूप से और करती है, जबकि जो राज्यसभा है राज्यों का नेतृत्व करती है अप्रत्यक्ष रूप से, यानी जनता में सर्वोच्च सर्वोच्च शक्ति निहित है और लोकसभा देश की जनता का नेतृत्व करती है। तो इसी वजह से कह सकते हो लोकसभा शक्ति के आधार पर अधिक शक्तिशाली है राज्यसभा के मुकाबले, प्रत्यक्ष रूप से जनता का नेतृत्व करती है, जबकि जो राज्यसभा है वो अप्रत्यक्ष रूप से राज्यों का नेतृत्व करती है, ठीक है।
यानी प्रत्यक्ष रूप से लोकसभा देश की जनता की आवाज़ है, इसलिए अधिक शक्ति है लोकसभा के पास, याद रखना। देखो आर्टिकल 78 ये भी काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, इसको भी आपको पढ़ना है। बता दो इसमें क्या प्रावधान दिया हुआ है आर्टिकल 78 में। तो देखो 78 के बारे में बताऊं, इसमें प्रावधान है कि राष्ट्रपति को ये अधिकार दिया गया है आर्टिकल 78 में कि वह प्रशासन की कोई भी शक्ति जो है राष्ट्र प्रधानमंत्री से मांग सकता है। आर्टिकल 78 में ये अधिकार है राष्ट्रपति के पास कि प्रशासन से संबंधित कोई भी जानकारी प्रधानमंत्री से कभी भी मांग सकता है। आर्टिकल 77 है, इसको भी आपको पढ़ना है। 77 देखो इसके बारे में बताऊं, जो संघ का प्रशासन है राष्ट्रपति के नाम से चलाया जाएगा और ये आर्टिकल कहता है 77। जबकि जो आर्टिकल है 75, आर्टिकल 75 जो इस क्वेश्चन में पूछा हुआ है और इसका सही जवाब है आर्टिकल 75, तो सही जवाब क्या होगा इसका, याद रखना ऑप्शन ए हो जाएगा 75, यानी राष्ट्रपति को जानकारी देने आदि के संबंध में प्रधानमंत्री के कर्तव्य। 77 में तो यह दिया हुआ है कि कभी भी प्रशासन से संबंधित राष्ट्रपति आ, कोई भी जानकारी प्रधानमंत्री से मांग सकता है, लेकिन राष्ट्रपति को जानकारी देने आदि के संबंध में जो प्रधानमंत्री के कर्तव्य हैं वो दिए हुए हैं आर्टिकल 75 में, ठीक है। यानी 75 में ये दिया हुआ है कि पीएम की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा पीएम की सलाह से की जाएगी, और पीएम के कार्यों के बारे में यानी कर्तव्यों के बारे में दिया हुआ है इसी में 75 में। यानी ये भारत सरकार का जो पीएम है, भारत सरकार का प्रथम अधिकारी होता है, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच सेतु का कार्य करता है, याद रखना। और देखो यह मंत्रिपरिषद की जो बैठकें होती हैं उसकी अध्यक्षता भी करता है पीएम, ठीक है। और यह सरकार की जो नीतियां बनाने का जो कार्य है वह वह भी यही करता है, सरकार की नीतियां बनाने का कार्य, ठीक है, सलाह देता है। यह जो मंत्रिपरिषद है उसकी नियुक्ति के लिए राष्ट्रपति को भी सलाह देता है प्रधानमंत्री, तो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है प्रधानमंत्री। आगे देखो क्वेश्चन नंबर छः, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म साधारण टॉर्च सेल के टर्मिनलों टर्मिनलों को बनाता है? निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म साधारण टॉर्च सेल के टर्मिनलों को बनाता है, बताइए। Zinc carbon, copper zinc, zinc cadmium, carbon copper. निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म साधारण टॉर्च सेल के टर्मिनलों को बनाता है? देखो टॉर्च में सामान्यतः शुष्क सेल का प्रयोग होता है, ये बात अच्छे से समझ लेना कि टॉर्च में किसका प्रयोग होता है, तो शुष्क सेल का। और इसका जो देखो एनोड जो है ये तो जिंक का, जबकि जो कैथोड होता है वो कार्बन का होता है। एनोड जिंक का होता है जबकि जो कैथोड होता है वो कार्बन का होता है। तो इसमें का सही जवाब क्या हो जाएगा? जिंक और कार्बन हो जाएगा। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब है, ऑप्शन ए।
क्वेश्चन नंबर सात, इसमें आपको सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से मिलान करना है। देखो सूची फर्स्ट में देख लो कांग्रेस के अधिवेशन के वर्ष दिए हुए हैं और सूची सेकंड में लिखे हुए हैं उत्तर प्रदेश में कांग्रेस अधिवेशन का स्थान, यानी उत्तर प्रदेश में कहाँ पर हुए हैं ये अधिवेशन। जैसे कि अठारह सौ बानवे में, अठारह सौ बानवे में कहाँ पर हुआ था कांग्रेस का अधिवेशन। देखो अच्छे से समझना, अठारह सौ बानवे में जो कांग्रेस का अधिवेशन उत्तर प्रदेश में हुआ था, इलाहाबाद में हुआ था और डब्ल्यू सी बनर्जी ने इसकी अध्यक्षता की थी। तो एक का तो हो जाएगा इसका मिलान दो। उन्नीस सौ पाँच में ये बनारस में हुआ था, ठीक है, बनारस में हुआ था, ए बी का हो जाएगा चार। और ये जो बनारस में हुआ इसकी अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा की गई थी, उन्नीस सौ पाँच में हुआ था। उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ लखनऊ में और अध्यक्षता की इसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है, इसका एक हो जाएगा। उन्नीस सौ छियालीस में ये मेरठ में हुआ था, जे बी कृपलानी के द्वारा इसमें अध्यक्षता की गई थी, इसका तीन हो जाएगा। दो चार एक तीन इसका सही जवाब है। नेक्स्ट देखो, भारतीय संविधान के तहत निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय संविधान के तहत ये कथन है आपके सामने। पहला कथन जो है इसमें, भारत की संचित निधि पर भारित व्यय संबंधी प्राकलनों पर संसद में मतदान नहीं हो सकता है। क्या ऐसा ही है? भारत की संचित निधि पर भारित व्यय संबंधी प्राकलनों पर संसद में मतदान नहीं हो सकता है। देखो आर्टिकल एक सौ तेरह, आर्टिकल एक सौ तेरह उसे पढ़ना आप, और उसका खंड है एक, उसमें दिया हुआ है कि भारत की संचित निधि पर भारित व्यय से संबंधित प्राकलन संसद में मतदान के लिए नहीं रखे जाएंगे, किंतु इस खंड की किसी बात का यह अर्थ नहीं लगाया जाएगा कि वह संसद के किसी सदन में उन प्राकलनों में से किसी प्राकलन पर चर्चा को निवारित करती है। तो समझ सकते हो यह पहला कथन जो है बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है पहला कथन इसमें, यानी भारत की संचित निधि पर भारित व्यय संबंधी प्राकलनों पर संसद में मतदान नहीं हो सकता है। दूसरा इसमें, ऐसे प्राकलनों पर संसद में कोई चर्चा भी नहीं की जा सकती है। क्या ऐसे, देखो चर्चा तो हो सकती है, चर्चा की कौन मना कर सकता है, समझ सकते हो। ऐसे प्राकलनों पर संसद में कोई चर्चा भी नहीं हो सकती, तो चर्चा तो किसी भी बात पर हो सकती है, समझ सकते हो। तो इसी वजह से ये दूसरा गलत है इसमें, पहला सही है ओनली, दूसरा गलत है। सही जवाब हो जाएगा केवल एक, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? आला बुंदेलखंड से संबंधित है आला।
देखो बुंदेलखंड के जो बुंदेलखंड का जो महोबा है, महोबा वहाँ के एक कवि हुए हैं चंद्रबरदाई, उनके द्वारा लिखा गया है आला खंड, उसमें आला एक प्रमुख पात्र है, तो ये बिल्कुल सही है, बुंदेलखंड से ही संबंधित है। ठीक है, आला खंड में आला प्रमुख पात्र है और इसकी रचना की गई है चंद्रबरदाई के द्वारा। महोबा क्षेत्र जो है, बुंदेलखंड का महोबा जिला जो है वो साइड में। देखो बिरहा ये पूर्वांचल से संबंधित है, ये बिल्कुल ठीक है, ये प्रमुख लोकगीत है पूर्वांचल का बिरहा जो है। ठीक है, चैती अवध एवं भोजपुरी क्षेत्र, तो देखो ये भी सही है इसमें। चैती ये लोक गायन है, लोक गायन परंपरा, लोक गायन की जो परंपरा है अवध एवं जो भोजपुरी क्षेत्र है उसकी है ये चैती जो है, ये भी ठीक है इसमें। कजरी, कजरी ये रोहेलखंड का आएगा, देखो ये तो रोहेलखंड का नहीं है कजरी, ये पूर्वांचल का ही है, जो मिर्जापुर बनारस का क्षेत्र है ना उस साइड में, बिहार में भी होता है ये, भोजपुर जो क्षेत्र है वहाँ पर गाया जाता है ये लोकगीत है। ठीक है, कजरी लोकगीत है, रोहेलखंड का नहीं है, याद रखना। मिर्जापुर बनारस यानी इसे कह सकते हो पूर्वांचल, इसके अलावा जो बिहार का भोजपुर क्षेत्र है उसमें गाया जाता है और लोकगीत है ये, तो इसी वजह से समझ लो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर दस, भारतीय संविधान में वर्णित आपदा उपबंधों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? भारतीय संविधान में वर्णित आपदा उपबंधों के संदर्भ में, आपदा उपबंधों के संदर्भ में देखना है इसमें, राष्ट्रपति युद्ध या बाह्य आक्रमण या आंतरिक अशांति के कारण भारत की सुरक्षा संकट में होने पर आपात की उद्घोषणा कर सकता है क्या? बताइए। देखो बहुत ही अच्छा पॉइंट है ये पहला जो स्टेटमेंट है इसमें, और छोटी सी गलती है इसमें, तकरीबन सही है, मात्र छोटी सी गलती है इसमें। देखो राष्ट्रपति युद्ध या बाह्य आक्रमण ये तो ठीक है, लेकिन ये आंतरिक अशांति जो दिया हुआ है ये गलत है इसमें, क्योंकि आंतरिक अशांति को तो चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ अठहत्तर में, उसके द्वारा सशस्त्र विद्रोह, लिख देता हूँ, सशस्त्र विद्रोह एक शब्द है, उससे प्रतिस्थापित कर दिया। तो समझ सकते हो आंतरिक आंतरिक अशांति जो है इसका अब कोई महत्व तो नहीं है संविधान में, इससे कोई भी संबंधित नहीं है। तो युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह भारत की सुरक्षा संकट में होने पर आपात की उद्घोषणा कर सकता है इनके कारण राष्ट्रपति। ठीक है, तो ये पहला इसमें गलत है। दूसरा है राष्ट्रपति द्वारा, और देखो ये कौन से आर्टिकल में दिया हुआ है याद और रख लेना, ये तीन सौ बावन में दिया हुआ है, तीन सौ बावन का खंड एक है, तीन सौ बावन का खंड एक उसमें दिया हुआ है। ठीक है, आर्टिकल को भी अच्छे से पढ़ना है इसमें। अब देखो राष्ट्रपति द्वारा आपात की उद्घोषणा के लिए संघीय मंत्रिमंडल का लिखित विनिश्चय आवश्यक है।
यानी राष्ट्रपति द्वारा जो आपातकाल की घोषणा की जाएगी उसके लिए संघीय मंत्रिमंडल का लिखित विनिश्चय आवश्यक है क्या? तो देखो ये भी आर्टिकल तीन सौ बावन है, लेकिन उसका जो खंड तीन है उसमें दिया हुआ है ये, ठीक है। और इसमें राष्ट्रपति जो आपातकाल की उद्घोषणा करेगा उसको करने के लिए संघ का जो मंत्रिमंडल है उसका लिखित विनिश्चय आवश्यक है, बिल्कुल सही है ये दूसरा, ठीक है। पहला इसमें गलत है लेकिन दूसरा इसमें सही है। तीसरा है, ऐसी उद्घोषणा का संसद के प्रत्येक सदन द्वारा दो मास की अवधि में अनुमोदन आवश्यक है। दो मास की अवधि में क्या? देखो ये सभी आर्टिकल तीन सौ बावन से संबंधित हैं, केवल खंड याद करना है। जो मैंने बताया सशस्त्र विद्रोह के कारण, युद्ध और बाह्य आक्रमण के कारण, वो तो तीन सौ बावन के खंड एक में है, लेकिन जो लिखित उद्घोषणा के बारे में जो दिया हुआ है यह आर्टिकल तीन सौ बावन के खंड तीन में है। लेकिन ये जो है प्रत्येक सदन द्वारा दो मास की अवधि अनुमोदन, ये गलत है, इसमें दो मास नहीं होना चाहिए, इसमें ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट गलत है, एक मास होना चाहिए। और ये आर्टिकल तीन सौ बावन का खंड चार है, वो कहता है, तीन सौ बावन का खंड चार कहता है कि आपात की उद्घोषणा जो है संसद के प्रत्येक सदन द्वारा एक मास की अवधि में अनुमोदित होना आवश्यक है। और इसमें चौथा है, आपात उद्घोषणा की वापसी राष्ट्रपति द्वारा केवल लोकसभा के तत्संबंधी संकल्प पारित करने से हो सकती है। तो देखो ये सही है, इसमें आर्टिकल तीन सौ बावन में ही दिया हुआ है ये भी, और खंड है सात उसका। देखो यदि लोकसभा आपात के उद्घोषणा का अनुमोदन करने का संकल्प पारित कर दे तो राष्ट्रपति ऐसी उद्घोषणा को वापस ले सकता है। ये बता दो मुझे, केवल लोकसभा के तत्संबंधी संकल्प पारित करने से ही क्यों समाप्ति यानी वापस हो सकती है आपात उद्घोषणा की, क्यों जरूरी नहीं है राज्यसभा इसमें? तो देखो इसमें कौन कौन से सही है, इसमें एक तो चार सही है इसमें और एक दो सही है, दो और चार इसके सही जवाब हैं, तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प युग्म सही सुमेलित नहीं है? देखो एक साइड में जिले लिखे हुए हैं और एक साइड में लोकप्रिय उत्पाद लिखे हुए हैं। कन्नौज, देखो कन्नौज इत्र के लिए काफ़ी फेमस है, सभी को पता होगा कन्नौज इत्र के लिए। इत्रो, इत्र, इत्र नगरी किसको कहा जाता है? कन्नौज को। बुलंदशहर यानी खुर्जा जो क्षेत्र है ये चीनी मिट्टी के बर्तन के लिए यानी पोट्री कह सकते हो, चीनी मिट्टी के बर्तन यानी पोट्री उसके लिए फेमस है, ये भी ठीक है इसमें। चित्रकूट, चित्रकूट लकड़ी के खिलौनों के लिए है क्या? तो देखो चित्रकूट में लकड़ी के खिलौनों का काफ़ी उत्पादन होता है, तो ये भी ठीक है। प्रतापगढ़ अमरूदी जेली के लिए, देखो प्रतापगढ़ तो आंवला और उससे संबंधित उत्पाद से संबंधित है, इसमें आपको करना है आंवला।
ये गलत है ना इसका कथन, ये तीस चौथा स्टेटमेंट, चौथा मिलान जो है इसमें गलत है। अमरूद जेली के लिए तो प्रयागराज है, इसमें अमरूद जेली के लिए होना चाहिए था प्रयागराज। ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त है? राष्ट्रीय दल, राष्ट्रीय दल के रूप में किन दलों को मान्यता प्राप्त है? कोई बता सकता है कि राष्ट्रीय दल बनने के लिए क्या आ, कितनी शर्तें, क्या नियम है, क्या कानून है, क्या होना चाहिए, कैसे बन सकती है कोई पार्टी रा, राष्ट्रीय दल? देखो, आपने अगर करंट अफेयर करंट अफेयर्स अच्छे से पढ़ी होगी तो अभी थोड़े दिन पहले ही आम आदमी पार्टी जो है उसको राष्ट्रीय दल का दर्जा मिला था। तो जब आपने राष्ट्रीय दल के दर्जे के बारे में आम आदमी आदमा आम आदमी पार्टी को शामिल होने के बारे में पढ़ा होगा तो तभी आपने पढ़ भी लिया होगा कि राष्ट्रीय दल बनने के लिए क्या होना आवश्यक है, कितनी शर्तें हैं, यानी निर्धारित जो इसके मानदंड हैं वो क्या हैं, किस किस वजह से, किस किस तरह से राष्ट्रीय दल बन सकती है कोई भी पार्टी। देखो, लोकसभा या विधानसभा किसी के आम चुनाव में उस राजनीतिक दल को न्यूनतम यानी चार राज्यों में से प्रत्येक राज्य में कुल वैध मतों के, पहली बात तो ये है कि छः प्रतिशत मत प्राप्त हुए हों और उसने लोकसभा की जो न्यूनतम है चार सीटें जीती हों। अगर ये शर्त पूरी करती है तो राष्ट्रीय पार्टी बन सकती है। इसके अलावा लोकसभा के पिछले आम चुनाव में उस दल ने कुल सीटों की न्यूनतम जो है दो प्रतिशत सीटों पर विजय प्राप्त की हो। लोकसभा के जो पिछले आम चुनाव हैं उसमें उसने कुल सीटों की जो न्यूनतम है दो प्रतिशत सीटों पर विजय प्राप्त की हो और उस सदन में न्यूनतम तीन राज्यों में से दल के प्रत्याशी जो हैं वो निर्वाचित हुए हों तो भी बन सकती है। तीसरी शर्त और बता दूं कि उस राजनीतिक दल को चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हो तो फिर भी तो भी वो राष्ट्रीय दल का दर्जा प्राप्त कर सकती है। यानी चार राज्यों में राज्यों में राज्य स्तरीय दल, राज्य स्तरीय दल किसे कहते हैं? जो उसी राज्य तक सीमित होता है उसी को राज्य दल कहते हैं। ठीक है, और जो अलग अलग राज्यों में यानी चार राज्यों से अलग में, चार राज्य या चार चार राज्यों से अधिक में राज्य का दर्जा, राज्य पार्टी का दर्जा हासिल कर लेती है तो उसको राष्ट्रीय पार्टी कह कह देते हैं। ठीक है, तो समझ सकते हो अब ये राष्ट्रीय पार्टी बनी है आम आदमी पार्टी। इसके अलावा देखोगे, सबसे पहले देख लो राष्ट्रीय कांग्रेस है एक तो, उसके अलावा भारतीय जनता पार्टी, उसके अलावा बहुजन समाज पार्टी यानी बीएसपी, उसके अलावा चौथी पार्टी है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जो मार्क्सवादी है यानी सीपीआई एम, और नेशनल पीपल्स पार्टी है एनपीपी, आम आदमी पार्टी जो सबसे नवीनतम और छठी पार्टी है, यानी छह राष्ट्रीय पार्टी है भारत में। तो देखो मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी तो ये तो है इसमें राष्ट्रीय पार्टी। दूसरी है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, पहली क्या? मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी। देखो इसमें पहला जो है, इसमें मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी ये तो हो गई, ये तो राष्ट्रीय पार्टी है। लेकिन ये जो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी है, इससे राष्ट्रीय दल का दर्जा छिन गया है। ये पहले थी राष्ट्रीय पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी पहले तो थी लेकिन वर्तमान में नहीं है। इसके अलावा देखोगे एक तृणमूल तृणमूल कांग्रेस पार्टी है जो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, उनकी पार्टी, उनसे भी राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा छिन गया है, ठीक है। और इसके अलावा एक है राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, उससे भी दर्जा छिन गया है, ठीक है। तो समझ सकते हो तृणमूल कांग्रेस पार्टी। और तीसरी है इसमें आम आदमी पार्टी, ये भी है इसमें, दूसरी नहीं है। तृणमूल कांग्रेस ये भी नहीं है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा एक और तीन, एक और तीन। इसमें देखो प्राकृतिक रूप से घटित होने वाले पदार्थ को सूची सेकंड यानी सूची फर्स्ट में, प्राकृतिक रूप से घटित होने वाले पदार्थ को सूची सेकंड में तत्व से सुमेलित कीजिए। यानी प्राकृतिक रूप से घटित होने वाले पदार्थ तो सूची फर्स्ट में है और सूची सेकंड में तत्व हैं, तो इसमें आपको मिलान करना है सूची फर्स्ट का सेकंड से। हीरा, हीरे का मिलान बताना है आपको इसमें। देखो हीरा प्राकृतिक रूप से प्राप्त सबसे कठोरतम पदार्थ है। सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? हीरा है, और प्राकृतिक रूप से प्राप्त होता है ये। देखो हीरे में कार्बन परमाणु एक दूसरे से चतुष्फलकीय जालीय व्यवस्था द्वारा बंधे होते हैं, याद रखना। किस व्यवस्था द्वारा? चतुष्फलकीय जालीय व्यवस्था द्वारा कार्बन परमाणु हीरे में बंधे होते हैं, ठीक है। ये पहली बात ये याद रख लेना। तो इसमें आपको मिलान देखना है। हीरा, हीरे का मिलान क्या होगा बताओ? तो देखो हीरे का मिलान हो जाएगा एक का हो जाएगा चार। संगमरमर, संगमरमर या फिर इसे मार्बल कह सकते हो, एक रूपांतरित पत्थर होता है ये रूपांतरित पत्थर जो शुद्ध कैल्साइट या इसे कैल्शियम कार्बोनेट का क्रिस्टलीय रूप कह सकते हो, इससे बना होता है। शुद्ध कैल्साइट या फिर कैल्शियम कार्बोनेट का क्रिस्टलीय रूप इससे बना होता है। तो इसका मिलान क्या होगा? कैल्शियम, इसका एक हो जाएगा। बालू, बालू यानी रेत, रेत का प्रमुख संगठक सिलिका होता है, यानी रेत का प्रमुख संगठक सिलिका है, सिलिका, तो इसका दो हो जाएगा। माणिक्य, माणिक्य या फिर रूबी, गुलाबी या लाल रंग का होता है। माणिक्य जो होता है गुलाबी होता है या फिर लाल रंग का होता है, और यह क्रोमियम तत्व जो है उसकी उपस्थिति के कारण इसका रंग जो है लाल होता है, क्रोम, क्रोमियम की उपस्थिति की वजह से, ठीक है। और इसमें कुछ मात्रा में क्रोमियम आयन भी उपस्थित होते हैं, इसमें याद रखना। देखो माणिक्य का मिलान हो जाएगा एल्युमिनियम से। चार एक दो तीन इसका सही जवाब है, ऑप्शन डी। आगे देखो क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में से किन्हें संवैधानिक दर्जा प्राप्त है? संवैधानिक दर्जा किसको प्राप्त है? राज्य निर्वाचन आयोग, राज्य मानवाधिकार आयोग, राज्य वित्त आयोग, राज्य लोक आयुक्त को। बताओ, देखो बताओ। देखो पहला है राज्य निर्वाचन आयोग। अगर आपने आर्टिकल 243 पढ़ा होगा, आर्टिकल 243 पढ़ा होगा अच्छे से, तो उसमें राज्य निर्वाचन आयोग भी पढ़ा होगा, ठीक है। 243 हिंदी में कह सकते हो इसे ट, ठीक है। अगर इंग्लिश में लगाना है तो आर्टिकल 243 का के कर सकते हो इसे, ठीक है। उसमें यह प्रावधान दिया हुआ है कि पंचायतों के चुनाव के लिए राज्य निर्वाचन आयोग के गठन का प्रावधान है, ठीक है। पंचायत और जो नगर पालिकाएँ हैं उसका चुनाव कराने के लिए राज्य का एक निर्वाचन आयोग होगा और जिसका गठन राज्यपाल के द्वारा किया जाएगा, याद रखना। राज्य मानवाधिकार आयोग, देखो राज्य मानवाधिकार आयोग एवं राज्य लोकायुक्त आयोग, इसका उल्लेख संविधान में कहीं भी नहीं है, तो ये दो और ये चार ये बिल्कुल कट जाते हैं। राज्य वित्त आयोग ये संविधान में दिया हुआ है। वित्त आयोग का आर्टिकल 243 आई है, 243 आई उसमें प्रावधान दिया हुआ है राज्य वित्त आयोग के बारे में, ठीक है। केंद्र में 280 है आर्टिकल, राज्य में 243 आई है। देखो पाँच वर्ष के यानी प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद पंचायतों के लिए एक वित्त आयोग का गठन किया जाएगा, जो पंचायतों की जो आर्थिक स्थिति है उसकी समीक्षा करेगा। और, और क्या दिया हुआ है आर्टिकल 243 आई में, और ये दिया हुआ है कि इसकी नियुक्ति जो है राज्यपाल के द्वारा की जाएगी। याद रखना, निर्वाचन आयोग और वित्त आयोग दोनों की नियुक्तियाँ राष्ट्रपति राज्यपाल के द्वारा की जाएगी, यानी उसका गठन किया जाएगा, इसकी नियुक्ति की जाएगी। और इसका जो कार्य है वित्त आयोग का, जो राज्य की संचित निधि है उससे पंचायतों को धन का बंटवारा करना है, ठीक है। तो एक और तीन इसके सही जवाब हो जाएंगे, एक और तीन। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हाल ही में भारत के किस न्यायाधीश को अमेरिका के प्रतिष्ठित हार्वर्ड लॉ स्कूल ने अपने सर्वोच्च पेशेवर सम्मान अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप से सम्मानित किया है? Award, award for global leadership से सम्मानित किसको किया गया है? कौन सा न्यायाधीश है भारत का जो अमेरिका का प्रतिष्ठित हार्वर्ड लॉ स्कूल ने दिया है? Justice Suryakant, justice Sanjay Khatri, justice D Y Chandrachud, justice Sanjay Kishan Kaul.
तो देखो इसका सही जवाब option C justice D Y Chandrachud को दिया गया है, याद रखना, बिल्कुल सही जवाब है इसका। निम्नलिखित में से कौन सा विस्फोटक नहीं है? ट्राईनाइट्रोटोलुइन यानी टीएनटी, ट्राईनाइट्रोग्लिसरीन, साइक्लोट्राइमेथिलीन, ट्राईनाइट्रेमीन यानी आरडीएक्स या नाइट्रोक्लोरोफॉर्म। बताओ। देखो देख पा रहे होंगे टीएनटी विस्फोटक है, ट्राईनाइट्रो नाइट्रोग्लिसरीन ये भी विस्फोटक है, ठीक है, साइक्लो साइक्लोट्राईमेथिलीन ट्राईनाइट्रेमीन यानी आरडीएक्स, ये तो काफ़ी कॉमन सुना ही होगा, आरडीएक्स विस्फोटक पदार्थों में जैसे युद्ध वगैरह होते हैं तो उसमें प्रयोग होता है, ठीक है। लेकिन इसमें जो नाइट्रोक्लोरोफॉर्म है ये विस्फोटक नहीं है। ये नाइट्रोक्लोरोफॉर्म जो है इसका उपयोग कब होता है, कहाँ होता है? देखो सूक्ष्म जीवी रोधी या कीटनाशी आदि के रूप में किया जाता है इसका नाइट्रोक्लोरोफॉर्म का उपयोग, ठीक है। बाकी सभी सही हैं इसमें। क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। पहला कथन कथन है इसमें, भारत को 20 कृषि पारिस्थितिक क्षेत्रों और 60 कृषि पारिस्थितिक उपक्षेत्रों में बांटा गया है। देखो बिल्कुल सही है पहला इसमें, भारत को जो है 20 कृषि पारिस्थितिक क्षेत्रों और 60 पारिस्थितिक उपक्षेत्रों में बांटा गया है, बिल्कुल सही है पहला। और देखो ये जो वर्गीकरण किया गया है ना, ये मृदा के प्रकार तथा जो भौगोलिक एवं जलवायु दशा है और फसलों की जो वृद्धि है, वृद्धि जो अवधि है उसके आधार पर किया गया है ये जो वर्गीकरण है। यानी मृदा के प्रकार, भौगोलिक एवं जलवायु दशा और जो फसलों की वृद्धि है उसकी जो अवधि है उसके आधार पर, तो इस वजह से ये पहला सही है इसमें। और दूसरा इसमें देखो, यह वर्गीकरण मृदा के प्रकार, भौगोलिक एवं जलवायु दशा तथा फसलों की वृद्धि अवधि के आधार पर किया गया है। तो देखो मैंने पहले ही बता दिया इसको बिना पढ़े, तो समझ सकते हो ये दोनों ही बिल्कुल सही हैं। यानी मृदा का वर्गीकरण, यानी ये जो वर्गीकरण है भारत का, जो ये वर्गीकरण किया गया है मृदा के प्रकार, भौगोलिक एवं जलवायु दशा तथा फसलों की वृद्धि अवधि के आधार पर जो किया गया है, यानी कितने प्रकार से, 20 कृषि पारिस्थितिक क्षेत्रों में और 60 पारिस्थितिक उपक्षेत्रों में किया गया है। तो समझ सकते हो दोनों ही सही हैं, स्पष्ट रूप से व्याख्या भी हो रही है। ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18, एक कटा हुआ हीरा जगमगा जगमगाहट के साथ चमकता है, क्यों? क्यों चमकता है? हीरे के चमकने का कारण क्या है? चारों में से देख लो, बता दो चारों में कौन सा सही जवाब है।
देखो इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण जो हीरा है वो चमकता है, यानी जगमगाहट रहता है, या कटा हुआ हो या फटा हुआ कैसा भी हो, ठीक है। इसका महत्वपूर्ण कारण है पूर्ण आंतरिक परा-, परावर्तन। देखो हीरे का जो अपवर्तनांक होता है ना वह बहुत अधिक होता है, यानी 2.42 होता है, ठीक है। और इसी के कारण ही इसका जो क्रांतिक कोण है वो भी 24 डिग्री होता है, 24 डिग्री, ठीक है। कितना होता है? 24 डिग्री होता है क्रांतिक कोण। और जब विशेष रूप से काटे या तराशे गए हीरे के अंदर प्रकाश पड़ता है, याद रखना मैं महत्वपूर्ण पॉइंट बता रहा हूँ कि जब विशेष रूप से कोई काटा गया या तराशा गया हीरा हो, अगर उसमें कोई प्रकाश पड़ता है तो हीरे के पृष्ठों पर प्रकाश का बार-बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता रहता है, यानी बाहर नहीं निकल पाता है। और इसी वजह से ये जो है किरणों का कई बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होने से ही इसमें ये जगमगाहट जो है ये उत्पन्न होती है और ये चमकता रहता है। तो इसका महत्वपूर्ण कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। निम्नलिखित में से कौन से युग्म सही सुमेलित हैं? पहला है इसमें फूलपुर उर्वरक के लिए प्रसिद्ध है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है फूलपुर, और ये उर्वरक के सम, उर्वरक संबंधित है, उर्वरक उत्पादन से। चितरंजन रेल कोच फैक्ट्री है चितरंजन, जो पश्चिम बंगाल में है। देखो लोकोमोटिव यानी रेल इंजन, इसमें रेल कोच दिया हुआ है। तीसरा है इसमें विशाखापट्टनम, ये पोत निर्माण, ये बिल्कुल सही है, ये आंध्र प्रदेश में है, ठीक है, ये भी सही है, ऊपर वाला भी। राउरकेला उड़ीसा में पड़ता है और ये उड़ीसा में एल्युमिनियम से संबंधित नहीं है, ये लोह इस्पात होना चाहिए, ठीक है, उड़ीसा में राउरकेला, तो ये भी गलत है। तो सही देख लो, इसमें एक और तीन होने चाहिए, इसमें एक और तीन, तो इसका ऑप्शन सी सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर बीस, विश्व पर्यटन संगठन द्वारा भारत के किस गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 की सूची में चयनित किया गया है? और जो बिहार का है, लोंगवा नागालैंड, धनुषकोडी तमिलनाडु या धोर्डो गुजरात का? बताओ 2023 में विश्व पर्यटन द्वारा, पर्यटन संगठन द्वारा भारत के किस गांव को सर्वश्रेष्ठ गांव चुना गया? तो देखो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, गुजरात का धोर्डो गांव है इसको, ठीक है। भारत में निम्नलिखित राज्यों में लवणीयता से सर्वाधिक प्रभावित राज्य कौन सा है? लवणीयता से गुजरात, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, केरल।
तो देखो इसका सही जवाब हो जाएगा गुजरात, ऑप्शन ए गुजरात है सबसे अधिक प्रभावित लवणीयता से। ठीक है, गुजरात सबसे अधिक प्रभावित है लवणीयता से। हरियाणा भी काफ़ी है, उत्तर प्रदेश भी है, ठीक है, लेकिन सबसे अधिक प्रभावित है गुजरात। क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर चुनिए। पहला इसमें भारत में तंबाकू की कृषि के अंतर्गत बृहत्तम क्षेत्र आंध्र प्रदेश में है, क्या सही है इसमें? तंबाकू, देखो तंबाकू कृषि के जो अंतर्गत देखोगे तो सबसे अधिक क्षेत्रफल पर जो तंबाकू की खेती की जाती है वो कहाँ की जाती है? गुजरात में की जाती है। तकरीबन एक सौ सत्तर पचहत्तर हेक्टेयर, हज़ार हेक्टेयर के करीब की जाती है। तो इस वजह से ये पहला इसमें गलत है। तमू के, तंबाकू के उत्पादन के लिए राजमुंद्री काफ़ी फेमस है, लेकिन ये पड़ती है आंध्र प्रदेश में ही, लेकिन बृहत्तम क्षेत्र में देखोगे आप तो गुजरात है पहले स्थान पर। ठीक है, भारत में गन्ने की कृषि के अंतर्गत बृहत्तम क्षेत्र उत्तर प्रदेश में है, ये सही है। इसमें उत्पादन भी सबसे अधिक होता है उत्तर प्रदेश में और पहले स्थान पर ही है। भारत में कपास की कृषि के अंतर्गत बृहत्तम क्षेत्र गुजरात में है, कपास, तो देखो ये गलत है इसमें, ये महाराष्ट्र होना चाहिए, गुजरात नहीं महाराष्ट्र। जूट एवं मेस्ता की कृषि के अंतर्गत बृहत्तम क्षेत्र पश्चिम बंगाल में है। देखो जहाँ पर नदियाँ यानी पानी ज़्यादा होगा, नदियाँ उस हिसाब से देख सकते हो, तो उसी क्षेत्र में ये जूट का उत्पादन होता है, तो पश्चिम बंगाल है। ठीक है, ये बिल्कुल सही है, सही है इसमें दो और चार, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर तेईस, दो अक्टूबर 2023 को उत्तर प्रदेश के किन दो जिलों में हर घर सोलर अभियान शुरू किया गया? हर घर सोलर अभियान, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बताइए। लखनऊ, प्रतापगढ़, बरेली एवं गाजियाबाद, वाराणसी एवं प्रयागराज, लखनऊ एवं वाराणसी, बताइए। देखो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अक्टूबर में 2023 में देखोगे तो उत्तर प्रदेश के दो जिले हैं, एक है लखनऊ, एक है वाराणसी। इन दोनों जिलों में ये हर घर सोलर सोलर अभियान जो है इसका शुभारंभ किया गया है। लखनऊ और वाराणसी देख लो, तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब है, लखनऊ और वाराणसी में। ठीक है, इस अभियान के तहत देखोगे तो सोलर जो रूफटॉप हैं वो लगाए जाएंगे इसमें। बिल्कुल सही जवाब है इसका ऑप्शन डी। आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, भारत में मैग्नीज अयस्क का शीर्ष उत्पादक राज्य कौन है? एमपी, महाराष्ट्र, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश।
बताओ। देखो इंडियन मिनरल्स ईयर बुक है 2021 के अनुसार, इसमें देखोगे 2020-21 में मैग्नीज अयस्क के जो शीर्ष चार उत्पादक राज्य हैं वो बता रहा हूँ मैं आपको। सबसे अधिक तो करता है एमपी, उसके बाद महाराष्ट्र करता है, उसके बाद उड़ीसा और चौथे नंबर पर है कर्नाटक। तो सबसे अधिक कौन करता है? एमपी करता है मैग्नीज का उत्पादन। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। आज का लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? बादाम पहाड़ लोह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है, क्या ये उड़ीसा में है? सॉरी ये उड़ीसा में है, क्या ये झारखंड में है? तो देखो ये गलत है, इसमें ये उड़ीसा में पड़ता है। ठीक है, देखो मेरी जुबान से ही निकल गया क्योंकि मैंने ये पढ़ा है इस वजह से। बादाम पहाड़ी कहाँ पर है या बादाम पहाड़ कहाँ पर है? लोहा अयस्क का उत्पादन होता है यहाँ से, ये उड़ीसा में पड़ता है। नोआ मंडी ये भी लोहा अयस्क से संबंधित है और ये झारखंड में पड़ता है, ये भी गलत है। ठीक है, झारखंड में। कुद्रेमुख कर्नाटक ये सही है इसमें, और ये लोहा अयस्क से ही संबंधित है, बिल्कुल सही है ये। कोडरमा, कोडरमा अभ्रक उत्पादन से संबंधित है और ये भी झारखंड में पड़ता है। ठीक है, तो देख लो इसका ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से ये आपका अपडेट सेट आज का कंप्लीट होता है। अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक करो, शेयर भी कर दो अपने दोस्तों के बीच, और टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन कर लो अगर पीडीएफ चाहिए तो। कल मिलते हैं फिर अगले प्रैक्टिस सेट में, तब तक पढ़ते रहो, बाय।